ये क्वेश्चन किया जा सकता है आपका। क्या कहता है क्वेश्चन में? ABC and company making sales 16 lakh and extend credit of 90 days to its customer. कहता है कि सर अगर मैं अपना कस्टमर को दिन अगर यानी 90 डेज एक्सटेंड कर दूं तो मेरा सेल्स होगा 16 lakh. However in the order to overcome financial difficulties it's consider to change the credit policy. यानी अभी ये 16 लाख का सेल कर रहा है करंटली और 90 दिन का कस्टमर को प्रपोजल देता है, लेकिन फाइनेंशियल क्योंकि वर्किंग कैपिटल चाहिए ना, तो उस डिफिकल्टी के कारण चाहता है कि यार अब उधार ना ज्यादा दिन ना दिया जाए, कम कर दिया जाए। The propose term credit expected sales are given. कहता है अगर हम 75 दिन का सेल देंगे, आ, मतलब 75 दिन का उधार देंगे तो सेल्स 15 लाख हो जाएगा, घट जाएगा। अगर हम 60 दिन का देंगे तो और घटेगा, 45 दिन का देंगे तो और घटेगा, और अगर हम 30 दिन का देंगे तो और घटेगा, और अगर हम 15 दिन का देंगे तो और घट जाएगा। The firm has variable cost 80% and fix cost 1 lakh, तो फिक्स कॉस्ट हर जगह पे एक ही लाख रहेगा। द कॉस्ट ऑफ कैपिटल यानी हमारा इंटरेस्ट का नुकसान 15% होगा। Evaluate different proposed policy and which policy should be adopted. तो मेरा तो एक सिंपल सा फंडा है, जहां पे ज्यादा प्रॉफिट आएगा उसे मैं एक्सेप्ट कर लूंगा। मैंने कहा बताने के तरीके कई हैं, तो कितने पॉलिसी हो गए, 1 2 3 4 5 और 1%, 6 पॉलिसी हो गए टोटल। तो हम 6 पॉलिसी लेके चलेंगे। तो इसको मैं क्वेश्चन को थोड़ा छोटा कर देता हूं सो that मेरे पास स्पेस ज़्यादा मिल जाए, ठीक है, स्पेस ज़्यादा मिल जाए, इसलिए मैंने क्वेश्चन को थोड़ा अभी स्पेस बनाया था क्योंकि 6 लाइनें खींचनी है मुझे। ओहो, एक दो तीन चार पाँच छ।
सबसे पहले 90 डेज, फिर 75 डेज, फिर 60 डेज, 45 डेज, 30 और 15। ठीक है, हर किसी का सेल्स दे रखा है, हम डायरेक्टली लिख लेते हैं यहाँ सेल्स और ये पर्टिकुलर, तो यूनिट से मल्टीप्लाई करने की आवश्यकता है ही नहीं यहाँ पे सर, दे रखा है अमाउंट। तो यहाँ पे था 16 लाख, यहाँ पे 15 लाख, चौदह लाख पचास हजार, चौदह लाख पच्चीस हजार, थर्टीन पॉइंट फाइव लाख और ये 13 लाख। वीसी कहता है 80% है, तो भैया सेल का ही होगा, लेस वीसी, वीसी का मतलब वेरिएबल कॉस्ट, तो कितने परसेंट है 80, तो आप निकालिए हर किसी का 80%, इसका क्या हो जाएगा 80% 16 लाख का 12.8, ठीक है, 15 का 12 लाख, 14.5 का 11.6 लाख, ठीक है, लाख में डिजिट ले रहा हूं, 11.4 लाख, 13.5, 10.8 लाख, 13 लाख, 10.4 लाख, माइनस कर देंगे इसमें एफसी, और सर हर लेवल पे एफसी सवाल में दे रखा है 1 लाख, 1 लाख, 1 लाख, 1 लाख, 1 लाख, 1 लाख और 1 लाख। अब इजीली हम फाइंड आउट कर सकते हैं यहाँ पे earning before interest and tax, इसको ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बोला जा सकता है, इसको ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बोला जा सकता है। तो 16 माइनस में 12.8 माइनस में 1, 2.2, आप निकालते जाइए, 13, 15 में से 13 गए तो 2 लाख, 14.5 माइनस में 11.6 माइनस 1, 1 पॉइंट 14.25 माइनस 11.4 माइनस में 1, 1 पॉइंट थर्टीन माइनस में टेन पॉइंट फोर कितने आ रहे हैं? वन सेवेंटी और ये वन सिक्सटी, ठीक है। नाउ अब इन्वेस्टमेंट देख लेते हैं। तो इन्वेस्टमेंट ना यहाँ पे हर किसी का इन्वेस्टमेंट दिखाना अब पॉसिबल नहीं बन पाएगा, तो हम यहाँ वर्किंग नोट बना लेंगे इसका। नंबर वन का, टू का, थ्री का, फोर का, फाइव का और सिक्स का, सिंपल। तो नंबर वन का टीसी निकालेंगे तो तेरह लाख अस्सी हजार, थर्टीन पॉइंट एट, तेरह लाख, बारह लाख साठ हजार, ग्यारह, बारह लाख चालीस हजार, ग्यारह लाख अस्सी हजार और ग्यारह लाख चालीस हजार, ठीक है। अब मल्टीप्लाई बाय, अब डेज में क्योंकि है तो डेज कितना है नाइन्टी डिवाइडेड बाय, अब सवाल में कह भी रहा है तीन सौ साठ माने आप दिन, ठीक है। यहां पे किससे डिवाइड करेंगे, सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी, यहां पे सिक्सटी डिवाइडेड बाय, यहां पे क्या होगा हमारा सिक्सटी डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी, समझ में आ गया होगा। यहाँ पे पैंतालीस डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी, यहाँ तीस डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी। ये तो एक तरीके से मैं पता नहीं क्या काम कर रहा हूँ, बेफजूल काम कर रहा हूँ, ये तो आपको समझ में ही आ गया। अब मैं डायरेक्टली निकाल लेता हूँ, थर्टीन पॉइंट एट इंटू में नाइन्टी डिवाइडेड बाई थ्री सिक्सटी, तो ये आ गया three point four lakh, five lakh, three point four five. अब ना यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ कि पूरे पूरे डिजिट ले लेता हूँ, तीन पैंतालीस, थोड़ा इजी रहेगा। तेरह इंटू में सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाई तीन सौ साठ, ये आ गया two seven zero eight three eight सत्ताईस जीरो तिरासी तीन, ये आ गया, ठीक है। ट्वेल्व पॉइंट सिक्स, दो लाख निकालते जाइए आप, ये आ जाएगा हमारा ट्वेल्व पॉइंट फोर फोर्टी फाइव, ये आ गया एक लाख पचपन हजार, ठीक है।
ये आ गया 98, ये सैंतालीस हजार। मैंने इसको पूरे डिजिट में ले लिया क्योंकि पॉइंट बहुत कम आ रहा था। रिटर्न कितना एक्सपेक्टेड है, 15%, तो इंटरेस्ट ये आसानी होगा थोड़ा सा निकालने में, तीन पैंतालीस का 15%, दैट इज इक्यावन सात सौ पचास, दो सत्तर छियालीस चौबीस पच्चीस कर दिया, कितने परसेंट है, 15, इकतीस तेईस ये आ गया चौदह, हाँ चौदह सात सौ पचास, seven one two five. Now हम बहुत आसानी से इसको ए मान लेंगे, इसको बी, और अभी बैड डेट्स भी है, नहीं पिछले वाले क्वेश्चन में था ना, यहाँ नहीं है, तो इसको बी, तो हम प्रॉफिट निकाल लेंगे ए माइनस में बी, सभी लेवल के प्रॉफिट निकाल लेते हैं। तो 2,20,000 माइनस में इक्यावन सात सौ पचास, सिक्स टू फाइव जीरो, दो सत्तर आठ तैंतीस माइनस चालीस छः सौ पच्चीस, दो तीस, दो तीस दो सौ आठ। एक बार चेक भी करते रहना, ये देखो कितना बढ़ गया है यहाँ पे, 158, ये गलत आ रहा है ना शायद, 158 500, क्या आ रहा है यहाँ पे, 15375, ठीक है, 185, एक इकसठ सात सौ पचास, एक सत्तर, एक पचपन, एक साठ, एक बावन, यही है ना। अब सर क्वेश्चन का क्या कहना था कि the cost of capital evaluate different purpose policy, कहता है कि evaluate different purpose policy and policy should be adopted, अगर अडॉप्ट करना है या नहीं करना। तो अगर देखा जाए तो हम इसका भी प्रॉफिट देख लेना, गलत तो नहीं निकाल दिया कहीं मैंने, ये ठीक है। तो देखा जाए तो हम पहले से ही बेहतर कर रहे हैं, है ना, हमें पॉलिसी चेंज करने की जरूरत नहीं है, हमारा प्रेजेंट पॉलिसी के अंदर ही प्रॉफिट ज्यादा आ रहा है। बट अगर मुझे इस पाँच पॉलिसी में चूज करने को बोला जाता तो सबसे बेस्ट पॉलिसी हमारा प्रपोज्ड वाले में से ये वाला एक्सेप्ट करना बेटर होता, अगर हमें पाँच पॉलिसी में बोला जाता। हालाँकि हमारा प्रेजेंट पॉलिसी बेस्ट है, but due to financial difficulties we should be, हमें मे बी ऑप्ट कर सकते हैं 45 डेज वाला पॉलिसी। समझ में आई बात आपको? यहाँ पे इस तरीके से आपका मिक्स आंसर आ सकता है। बुक के अंदर भी मैं पढ़ के बता देता हूँ क्या आ रहा है आपका। हाँ नहीं, मैं चीजें पढ़ के बता दूँ क्योंकि बच्चे फिर परेशान होंगे। यहाँ पे बिल्कुल जो हमने किया है ना, सेम पैटर्न बुक में भी फॉलो किया है, पिछले वाले में नहीं किया था। कहता है it may be observe that the profit 16825, however the decrease least of the policy third 45, वही चीजें लिख दी है इन्होंने। तो मैं तो बुक के साथ साथ कंपेयर कराता चलूँगा, आपको दिक्कत ही ना हो। क्लियर है? बुक कौन सी है सर? आरपी रस्तोगी बुक है आपका, जो पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी में और बाहर के यूनिवर्सिटी में भी फेमस है, ऑनलाइन अवेलेबल है, ले सकते हो। किसी बच्चे को इस सवाल में कोई दिक्कत है तो बताइए। सर इन्वेस्टमेंट ऐड क्यों एफसी और वीसी को? सर इन्वेस्टमेंट में ऐड क्यों एफसी? ये इन्वेस्टमेंट नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट इन डेटर है, मैं डेटर नहीं लिख रहा। मतलब डेटर में कितना पैसा फंसेगा, यही दोनों तो पैसा फंसेगा आपका डेटर में, और वही चीज मैंने यहाँ लिखा है। ठीक है, क्लियर? बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट? समझ में आ रहा है पूरा चैप्टर? देखिए पिछला चैप्टर भी आपने किया और वो भी देखा आसान था, ये चैप्टर भी किया, ये भी आसान है। बहुत सारे प्रोग्राम के बच्चे ना बोलते हैं एफएम नहीं लेते यार, लॉ ले लेते हैं, मुश्किल है, शायद नंबर नहीं आएँगे। तो मेरा मानना है कि भाई एफएम लेने के बाद आपका स्कोर बढ़ जाएगा, लॉ के अंदर नहीं बढ़ेगा आपका स्कोर, क्योंकि उसके अंदर आपने गलती कर दिया कुछ ना कुछ, और थियोरेटिकल में मार्क्स कंपेरेटिवली कट जाते हैं। और रेगुलर कॉलेज में तो भैया ऑप्शन में देते नहीं है जल्दी, एफएम ही देते हैं वो। और ऑनर्स में तो खैर कंपलसरी है, तो उनके लिए तो कोई इफ बट है ही नहीं। क्या नहीं, यहाँ पांचवा और छठा इनका आसान कर दिया, अगर प-, पांचवे में नहीं लिया तो छठे में कुछ और डिफरेंट सब्जेक्ट, छठे में और एफएम नहीं है, नहीं, जीएसटी है ही नहीं प्रोग्राम में, वो नए वाले सिलेबस के, नए वाले सिलेबस में तो देखो अभी तीसरे सेमेस्टर होगा उनका तो कोर कर दिया एफएम प्रोग्राम ऑनर्स नए वाले सिलेबस में सही किया है। भैया तुम ऑनर्स पढ़ो, प्रोग्राम पढ़ो, कोर सब्जेक्ट सबका सेम रहेगा। लेकिन पुराने सिलेबस में कोर सब्जेक्ट भी बदल दिए थे। पुराने सिलेबस में प्रोग्राम वाले बच्चों को जीएसटी पढ़ने का मौका ही नहीं मिलेगा पूरी लाइफ में, लेकिन नए वाले सिलेबस में सबको जीएसटी पढ़ना है तो पढ़ना है, सबको कॉर्पोरेट पढ़ना है तो पढ़ना है, कॉस्ट पढ़ना है तो पढ़ना है, मतलब जो मेन मेन सब्जेक्ट है तो कंपलसरी कर दिया उन्होंने। इसके अलावा आपका और ज्यादा मन करता है तो ले सकते हो फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट वगैरह ये सब। अब देखिए, चलिए क्या कहता है क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, ये होमवर्क में दूँगा मैं आपको। क्वेश्चन कहता है the management of Aakruti limited considering the change present policy, चाहती है बदल दे, द डिटेल ऑफ ऑप्शन। कहता है प्रेजेंट में उसका जो सेल्स था वो इतने का, इतने का, इतने का, हमें इनसे मतलब नहीं, हमें टाइम से। अभी करंटली वो तीस दिन का देती है, वो चाह रही है कि मैं पैंतालीस, साठ और अगर पिछहत्तर का दे दूँ, तो वेरिएबल कॉस्ट निकाल रखा है, इसी का एट्टी परसेंट निकाला हुआ है, यानी पिछले सवाल में हमने मेहनत करी थी, इस सवाल में वो खुद ही निकाल के दे रहे हैं। टोटल कॉस्ट भी आपको एग्जैक्टली इन दोनों को टोटल करके ही पता चल जाएगा, ठीक है। फर्म रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट कहता है यहाँ पे हमारा पैसा बीस परसेंट रहेगा, three sixty days in a year रहेगा। एडवाइज वेदर द आपका ऑप्शन इज बेस्ट, कौन सा option, assume the advise which option is the best. क्या ये सवाल हो जाएगा आपसे? हो जाएगा? किसी को कोई दिक्कत बता दीजिए, जितने बच्चे लाइव क्लास में हैं आप बता दें कि सर ये क्वेश्चन डन कर लेंगे तो फिर हम आगे बढ़ जाएँ। बताइए। यस, क्योंकि सिमिलर है बिल्कुल, इसलिए नहीं करा रहा। हाँ, एक और सवाल, रेंटल शुड बी, ये मुझे कराना पड़ेगा, ये भी मुझे कराना पड़ेगा। जो जो सवाल करना है मैं होमवर्क लिख के डाल दूँगा, ये भी मुझे, तो बाकी के सवाल अब ना मुझे कराने पड़ेंगे। तो आज की क्लास के लिए, क्योंकि मैं सिलेबस को इतना फास्ट नहीं करना चाहता, नहीं तो कराने को तो आज ये चैप्टर ही खत्म कर दें, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं, आपको भी तो प्रैक्टिस करना होगा, नोट भी करना है, रिवाइज भी करना है, तो इसलिए मैं इसको यहीं पे स्टॉप करता हूँ। आपको ये क्वेश्चन सिर्फ होमवर्क में करके आना है। अगली क्लास में कोशिश करेंगे चैप्टर एंड कर दें।
अच्छा आंसर भी लिख दें, इसका आंसर बताओ, किसी के पास किताब में है तो आंसर। नहीं, कौन सा बेस्ट है ये तो जानेंगे ना बच्चे, बता दो इसका आंसर। बाकी किताब ले लो, सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है भाई, आप बिना किताब के नहीं पढ़ पाओगे, दिक्कत हो जाएगी आपको। ये बी, ये ये वाला पॉलिसी इसके अंदर एक्सेप्टेबल है, आप जब करेंगे तो आंसर इसका ये वाला बेस्ट आएगा। ठीक है, ये भी बता दिया। चलिए, और किसी बच्चे का कोई डाउट? चलिए, टेन ईयर अभी आठ से दस दिन लगेगा, मैं कल एक बार डिस्कस कर लूंगा कितना रह गया टेन ईयर के अंदर काम। टेन ईयर आपको मिल जाएगा आठ से दस दिनों बाद। इतने बुक के क्वेश्चंस करेंगे, जैसे ही आपके टेन ईयर मार्केट में आएगा मैं टेन ईयर के भी सोल्यूशन डालना साथ के साथ चालू कर दूंगा, जो टेन ईयर के अंदर के सोल्यूशन है। ठीक है, बुक सेकंड हैंड ले, आप सेकंड हैंड लीजिए, कोई भी लीजिए, ऑनलाइन लीजिए, बस बुक ले लीजिए आप। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।